Hello friends, welcome back to your channel. तो आज हम बात करने जा रहे हैं नीट की इंपॉर्टेंस की BSc Nursing में, और हम स्पेशली बात करेंगे दिल्ली यूनिवर्सिटी के जो रिप्यूटेड कॉलेजेस हैं, जो एफिलिएटेड कॉलेजेस हैं, जो कि BSc Nursing प्रोवाइड करते हैं और इन कॉलेजेस के लिए ऑल ओवर इंडिया सभी स्टूडेंट एस्पायर करते हैं और कैसे उसमें नीट के थ्रू सिलेक्शन हो रहा है। ठीक है, तो जैसे कि आपको पता है कि नेशनल टेस्टिंग एजेंसी ने पिछले साल एक नोटिस निकाला था नीट नोटिफिकेशन का, जिसमें स्पेसिफिकली दिल्ली यूनिवर्सिटी के कॉलेजेस, आज हम दिल्ली यूनिवर्सिटी कॉलेजेस बात कर रहे हैं, तो दिल्ली यूनिवर्सिटी के स्पेसिफिक कॉलेज ने एक रिक्वेस्ट डाली थी नीट को कि हम अब पहले जो अपना एग्जामिनेशन खुद कंडक्ट कराते थे, इंडिविजुअल एग्जामिनेशन होते थे पहले इनके खुद के, लेकिन उन्होंने कहा कि हम नीट के थ्रू चाहते हैं हमारी एंट्री हो, और अभी कुछ दिन पहले इनके नीट के थ्रू इनके जो है एंट्री भी ले चुके हो और एडमिशन हो चुके हैं। तो जैसे कि आपको पता है नीट नोटिफिकेशन बहुत जल्दी जून में आने वाला है, तो आपको इन कॉलेजेस में एंट्री के लिए नीट का ही फॉर्म भरना पड़ेगा और नीट का एग्जामिनेशन देना पड़ेगा। ठीक है, तो इसीलिए इनके कहने पे एक्सटेंशन हो गई थी नीट की डेट्स की, जो कि पहले होने वाला था। तो इसमें सबसे पहला और सबसे इंपॉर्टेंट कॉलेज है Lady Hardinge Medical College, LHMC। ठीक है, तो ये एलन कॉन जो है लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज, ये इतना इंपॉर्टेंट कॉलेज है क्योंकि ये एमबीबीएस रैंकिंग में भी टॉप रैंकिंग में आता है। ठीक है, और जो टॉप रैंकर्स होते हैं एमबीबीएस के, उनको लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज के लिए एस्पायर करते हैं। तो इसका जो नर्सिंग सेगमेंट है ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। पिछली बार इसका नोटिफिकेशन 3 अगस्त को निकला, पहले अपना खुद का एग्जामिनेशन कराता था, जिसमें 3 अगस्त के नोटिफिकेशन में इसने बताया कि अब की बार BSc Nursing ये नीट के थ्रू ही लेंगी। तो मतलब अब लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज में नीट के थ्रू एडमिशन हो रहा था, और उसके बाद उन्होंने कहा कि जो भी लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज में नर्सिंग में एडमिशन लेना चाहता है उसको नीट का फॉर्म 10 अगस्त तक भर देना है, उसके बाद नीट का एग्जामिनेशन देना है। तो इसमें जो अवेलेबल सीट्स हैं टोटल 62 सीट्स हैं। ठीक है, कितनी? 62 सीट्स हैं, जिसमें कुछ रिजर्व होती हैं दिल्ली वालों के लिए और कुछ बाहर वालों के लिए भी अवेलेबल होती है। Eligibility criteria Indian Nursing Council norm है और बहुत रिप्यूटेड ये इंस्टीट्यूट है। BSc Nursing आप दिल्ली जैसे कैपिटल में कर रहे हैं और लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज में कर रहे हैं तो बहुत इंपॉर्टेंट है। लेकिन अगर आपको इसमें एडमिशन लेना है तो सिर्फ और सिर्फ आपको नीट का एग्जामिनेशन ही देना पड़ेगा। ठीक है, और नीट का नोटिफिकेशन आएगा, बल्कि एग्जामिनेशन होगा जून में, नोटिफिकेशन तो पहले आ जाएगा। तैयारी अगर आपको इसमें करनी है तो आपको अभी से इसमें लगना पड़ेगा। नेक्स्ट कॉलेज देखिए, Rajkumari Amrita Kaur college of nursing Recon है। ठीक है, ये भी पहले खुद का ही अपना कराता था एंट्रेंस, लेकिन देखिए 10 मार्च को, तो आप आज डेट समझिए मार्च चल ही रहा है, तो 10 मार्च का इनका नोटिफिकेशन आ गया था कि हम अब नहीं करा रहे हैं और नीट के एग्जामिनेशन के थ्रू ही हम एंट्री लेंगे। तो नीट का पहले आपको पेपर देना पड़ेगा, जब काउंसलिंग प्रोसेस होगा तो रेकॉन का एडमिशन नीट के थ्रू ही होना है, मतलब राजकुमारी अमृता कौर। ठीक है, तो मार्च 10 को इसको नोटिफिकेशन आ गया था, कोई सेपरेट एंट्रेंस टेस्ट नहीं हो रहा था। एलिजिबिलिटी इस पे भी इंडियन नर्सिंग काउंसिल नॉर्म्स की लग रही थी, ये भी एक रिपीटेड कॉलेज है। फिर हम नेक्स्ट कॉलेज की बात करेंगे, दिल्ली का है Ahilya Bai college of nursing APCON.
ठीक है, अब इसमें समझ लीजिएगा ये भी न्यू दिल्ली का कॉलेज है और इसने भी साफ साफ कह दिया था कि आपकी BSc Nursing एडमिशन पहले खुद का एंट्रेंस कराता था और बाद में कहा कि अब हम एडमिशन नीट के थ्रू लेंगे। ठीक है, तो बहुत सी इन्फॉर्मेशन होती है, आज हम जो ज़रूरी ज़रूरी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड कर रहे हैं। तो फिर उन्होंने कहा कि कोई सेपरेट एंट्रेंस टेस्ट इसका हम नहीं कंडक्ट कराएंगे और eligibility Indian nursing council norm की रहेगी और आपको नीट का फॉर्म भरना पड़ेगा और हमारा एक सेपरेट रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। तो उन्होंने क्या किया था, एक रजिस्ट्रेशन काउंटर खोल दिया था, यहाँ आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, और उसके अकॉर्डिंगली इन्होंने कहा था कि अब पहले आपको इसमें रजिस्ट्रेशन कराना है, बाद में नीट का फॉर्म भरना, और जिस बच्चों ने जिसमें रजिस्ट्रेशन करा लिया है वही नीट के फॉर्म के बाद एग्जाम देने के बाद अपेयर हो सकते हैं। बाद में इन्होंने फिर से रजिस्ट्रेशन काउंटर खोला था क्योंकि बहुत से बच्चे रजिस्ट्रेशन नहीं करा पाए थे। तो जब डबल रजिस्ट्रेशन इसमें होता है, नीट का फॉर्म भी भरना पड़ता है और वेबसाइट पे जाके आपको रजिस्ट्रेशन भी करना पड़ता है, जो कि हो सकता है नीट के एग्जामिनेशन के पहले करना पड़े। ठीक है, नेक्स्ट कॉलेज नेक्स्ट कॉलेज बात करेंगे Holy Family College of Nursing. ये भी काफी फेमस कॉलेज है, दिल्ली यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है। इसमें क्या हुआ है, पिछले साल की एंट्रेंस टेस्ट इसने अपना करा दिया, NEET Score के थ्रू नहीं लिया। तो ये एक स्पेशल कॉलेज है जो कि दिल्ली यूनिवर्सिटी से एफिलिएटेड है, लेकिन इसने अपना एंट्रेंस टेस्ट कराया, NEET Score नहीं लिया। और इसका सात अगस्त को, मतलब सेवेंथ ऑफ अगस्त को इसका अपना entrance exam ten thirty A M से वन पी एम के बीच में इन्होंने अपना एग्जामिनेशन करा लिया और नीट का स्कोर इन्होंने नहीं यूज किया। लेकिन मैं एक्सपेक्ट कर रहा हूं कि अब की बार इनका भी एडमिशन नीट के स्कोर के थ्रू ही होगा। तो फ्रेंड्स, हमने चार कॉलेज इंपॉर्टेंट बात की। पहली बात की लेडी हार्डिंग मेडिकल कॉलेज, फिर Rajkumar Rajkumari Amrita Kaur, Holy Family College of Nursing, और आपका जो नेक्स्ट कॉलेज था अहिल्याबाई कॉलेज ऑफ नर्सिंग। तो इन कॉलेजेस में अगर आपको एडमिशन लेना है तो आपको NEET Score के थ्रू ही लेना पड़ेगा। ठीक है, फिर बात आती है कि नीट का फॉर्म जब आएगा आपका जून के महीने में जब एग्जामिनेशन होगा उसके पहले फॉर्म आ जाएगा, तो एक दो महीने पहले ही नोटिफिकेशन आ जाएगा। आपको नीट की वेबसाइट पता होनी चाहिए, N T A dot NEET dot N T A dot A C dot in है। ठीक है, वहां पे आपको रजिस्ट्रेशन फॉर्म फिल करना रहता है। फिल कर लेते हैं आप रजिस्ट्रेशन फॉर्म। देखिए मैं ये वेबसाइट ही आपको खोल रखा हूँ, NEET dot N T A dot A C dot in, और वहाँ रजिस्ट्रेशन फॉर्म भरने के बाद आप वहाँ पे रजिस्ट्रेशन कराते हैं अपना। रजिस्ट्रेशन करने के बाद फीस भरते हैं। फीस कितनी होती है ये भी बता दे रहे हैं आपको। पिछली बार की जो फीस थी जनरल कैंडिडेट के लिए एक हज़ार पाँच सौ, वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ थी। जनरल में ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट है या ओ बी सी में एन सी एल लिस्ट का कैंडिडेट है उसके लिए फोर्टीन हंड्रेड फीस थी। और एस सी एस टी या पर्सन विद डिसेबिलिटी या थर्ड जेंडर के लिए ये आठ सौ रुपये फीस थी। तो पंद्रह सौ, चौदह सौ और आठ सौ रुपये की फीस थी। तो ये सब आपको जानना इसलिए ज़रूरी है कि आप BSc Nursing एडमिशन लेना चाहते हैं तो आप कभी भी कॉलेज पे फोकस नहीं कर सकते। आपके मल्टीपल ऑब्जेक्टिव्स होते हैं, डिफरेंट डिफरेंट कॉलेज में अप्लाई करना चाहते हैं। तो अगर इन चार दिल्ली यूनिवर्सिटी के दिल्ली यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड कॉलेज की बात करूँ, इन चार दिल्ली यूनिवर्सिटी के एफिलिएटेड कॉलेज में अगर आपको एडमिशन लेना है तो आपको नीट का फॉर्म ही भरना पड़ेगा। कॉलेजेस की मैंने कंडीशन बता दी। नीट का नोटिफिकेशन बहुत जल्दी एक दो महीने में आ जाएगा, एग्जामिनेशन जून में हो जाएगा। वो एग्जामिनेशन देने के बाद उसी का स्कोर कार्ड यूज करके आप BSc Nursing एडमिशन ले सकते हैं।
ये ध्यान रखिए कि अब की एग्जामिनेशन सब जल्दी होंगे। पिछले दो सालों से कोविड की वजह से सब चीज़ें डिले चल रही थी। नॉर्मली एग्जामिनेशन जुलाई और अगस्त तक सब एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट हो जाता है और एग्जामिनेशन भी आपका मार्च, अप्रैल, मई, जून तक ही हो जाता है। थोड़ा सा डिले हो सकता है, लेकिन जून में नीट हो जाएगा मोस्ट प्रोबेबली, और इसका एडमिशन प्रोसेस भी स्टार्ट होता है अगस्त तक एडमिशन अब की बार हो जाएगा, जो कि अब की बार जनवरी तक हुआ है। तो ये इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन है। और एक और इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन देख लीजिए कि अगर आपको नीट के थ्रू ही एडमिशन लेना है तो इंडियन नर्सिंग काउंसिल ने कहा था कि जो कॉलेजेस चाहें वो नीट के थ्रू एडमिशन ले सकते हैं। तो बहुत से कॉलेज ने अप्लाई किए और अब की हो सकता है और कॉलेजेस भी आ जाएं, जैसे होली फैमिली भी कहे कि हम नीट के थ्रू ही एडमिशन लेंगे। तो उन्होंने कहा था कि हमारे कुछ नॉर्म्स हैं, उसको आपको फॉलो करना है। उसमें पहला नॉर्म है कि सत्रह साल की एज आपकी मिनिमम होनी चाहिए, ठीक है, thirty first December of the year जिसमें आप अप्लाई कर रहे हैं। ट्वेल्थ स्टैंडर्ड आपको पास होना चाहिए फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी से अगर आप BSc Nursing एडमिशन लेना चाहते हैं, और इंग्लिश भी कंपलसरी सब्जेक्ट होना चाहिए। 45% एवरेज मार्क्स होना चाहिए, जनरल है, जनरल कैंडिडेट्स के लिए। कुछ जगह 50% भी कर देते हैं, ज़्यादातर केसेस में 45% ही है। और 40% मार्क्स पीसीबी में होना चाहिए ओबीसी, एससी, एसटी कैंडिडेट के लिए। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। आज हमने दिल्ली यूनिवर्सिटी के इंपॉर्टेंट कॉलेजेस की बात की। ऐसे आपको जो वेरियस टाइप्स ऑफ कॉलेजेस हैं और जो जहां जहां एडमिशन हो सकते हैं ऑल इंडिया बेसिस पे, कुछ कोटा वाले एडमिशन, सारी इन्फॉर्मेशन आपको प्रोवाइड करते रहेंगे। बने रहिए हमारे चैनल साथ, सब्सक्राइब कर लिए जरूर से हमारा चैनल, क्योंकि अभी एग्जामिनेशन स्टार्ट होने वाले हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए कि आपको कौन सा एग्जामिनेशन देना है, कौन सा फॉर्म कब भरना है। डेट निकल जाती है, फिर आपको मालूम नहीं होता कि मुझे ये इसकी तैयारी करनी थी कि नहीं करनी थी। तो समय अभी ये है कि आप तैयारी करिए एग्जामिनेशन की, नीट की तैयारी कीजिए। नीट के लिए बहुत ज़्यादा स्कोर करने की जरूरत नहीं है BSc Nursing में, और अलग-अलग कॉलेजेस की अलग-अलग रैंकिंग जाती है, कुछ जगह बहुत हाई भी चली जाती है, कुछ जगह बहुत लो भी चली जाती है, ठीक है। तो मैं ये कहूँगा 400 अगर एवरेज आप टारगेट करके चल रहे हैं तो कहीं ना कहीं आपका नीट के थ्रू BSc Nursing में हो जाएगा। कम वालों में भी हो जाता है, ज़्यादा वालों में भी हो जाता है, कॉलेज टू कॉलेज वेरी करता है। इन्फॉर्मेशन आपके पास होनी चाहिए, ज़रूर से वीडियो देखते रहिए सारे, क्या इन्फॉर्मेशन आ रही है, ऐसे आपको पता चल जाएगा कहाँ कहाँ फॉर्म निकल रहे हैं। अगर आप सिर्फ एक जगह फोकस करेंगे तो अपने कैरियर में आगे नहीं बढ़ पाएंगे। कैरियर में बढ़ने के लिए आगे अच्छी से अच्छी जगह आपको अप्लाई करना चाहिए। आपका लक, आपकी मेहनत कहाँ स्ट्राइक कर जाए ये आप बेटर जानते हैं, ठीक है। तो बने रहिए हमारे channel sir. Thank you very much and best of luck for all your examinations.